नमस्कार and I welcome you all to World Affairs. Now Prashant Dhawan. Now जो हाल यूक्रेन का आज के समय हो रहा है, जो क्राइसिस खड़ा हो गया है यूक्रेन में, सेम एशिया में भी हो सकता है, ये रिसेंटली कहा है चाइना ने। और ये स्टेटमेंट ग्लोबल टाइम्स के थ्रू या फिर किसी छोटे नेता के थ्रू नहीं आई है, जो चाइना के रिप्रेजेंटेटिव हैं टू द यूनाइटेड नेशंस। इन्होंने कैटेगोरिकली कहा है कि जो हाइपरसोनिक मिसाइल की डील यूएसए साइन करके बैठ गया है यूके और ऑस्ट्रेलिया के साथ, हम इसको यहाँ पर मानेंगे कि ये एक प्रोवोकेशन है चाइना को। और जिस तरीके से नेटो की मेंबरशिप के इशू को लेकर यूक्रेन का बहुत बुरा हाल हो चुका है, ये हाइपरसोनिक डील से हो सकता है कि एशिया में कोई ना कोई देश बहुत ज़्यादा सफ़र करे। ये चाइना ने ओपन यहाँ पर दे दी है वार्निंग। और चाइना की ये वार्निंग दुनिया बहुत ज़्यादा सीरियसली इसलिए ले रही है क्योंकि आपको समझना होगा चाइना में इस वक्त कोविड क्राइसिस खड़ा हो चुका है। आपको पता होगा इनके बहुत ही बड़े बड़े शहर, इवन जो इनका फाइनेंशियल कैपिटल है शंघाई, कंप्लीट लॉकडाउन में है। लोग काफ़ी हद तक गुस्सा है सरकार की तरफ। तो चाइना कहीं ना कहीं चाहता है कि डिस्ट्रैक्शन मिल जाए ताकि चाइना के लोगों का जो ध्यान है ये कोविड से हटकर जो एक्सटर्नल थ्रेट है उसकी तरफ हो जाए। तो बहुत ही बड़ी स्टेटमेंट दी है यहाँ पर चाइना ने, और हम डिस्कस करेंगे यहाँ पर कि ऑकस हाइपरसोनिक डील है क्या और इसका क्या इंपैक्ट होगा भारत पे और पूरे रीजन पर। मगर आगे बढ़ने से पहले आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा। क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि वैगनर ग्रुप आजकल बड़ा न्यूज में है कि देखिए वैगनर ग्रुप एक्टिवेट हो चुका है, अब तो बिल्कुल यूक्रेन का जो युद्ध है बदल जाएगा। आपको बताना है कि वैगनर ग्रुप बेसिकली है क्या? क्या ये एक ऐसा ग्रुप ऑफ कंट्रीज है जो रशिया के विरोध में खड़े हो गए हैं? क्या ये एक ऐसा ग्रुप है उन कंट्रीज का जो रशिया को सपोर्ट कर रही है? क्या ये यूक्रेन की प्राइवेट आर्मी है या फिर क्या ये रशिया की प्राइवेट आर्मी है? कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर, सही आंसर मैं आपको दूंगा वीडियो के अंत में। नाउ ऑकस की अगर हम बात करें तो यहाँ पे तीन देश आते हैं, ऑस्ट्रेलिया आएगा, यूके है और यूएसए। ऑकस की एक्चुअली फॉर्मेशन हुई थी चाइना को काउंटर करने के लिए। क्वाड में आप अगर देखो तो मिलिट्री एंगल कुछ आपको मिलेगा नहीं, तो इसलिए जो ये तीन देश हैं यूके, ऑस्ट्रेलिया, यूएसए, ये इकट्ठा हो गए 15 सितंबर 2021 को, और इन्होंने यहाँ पर यह अनाउंस किया कि ऑस्ट्रेलिया को ये दोनों देश यूएस और यूके बनाकर देंगे 12 न्यूक्लियर सबमरीन्स, जो अपने आप में एक गेम चेंजर होगा। देखिए आपने सुना होगा कि चाइना की नेवी दुनिया में सबसे बड़ी है, बट हम अगर फोकस करते हैं सिर्फ न्यूक्लियर सबमरीन्स की गिनती पर तो यहाँ पे आप देखोगे यूएस और रशिया काफी आगे है चाइना से। दोनों देशों के पास बहुत सारी nuclear powered ballistic missile submarines हैं, और ऑकस की डील के अंडर मोस्ट प्रॉब्ली 8-10 साल में ऑस्ट्रेलिया के पास भी ऐसी सबमरीन्स आ जाएंगी। इसकी कॉस्ट बहुत ही हैवी होगी। बताया जा रहा है कि ऑस्ट्रेलिया को यहाँ पर 171 बिलियन डॉलर्स पे करने होंगे इन सबमरीन्स के लिए। मगर एक बार ये सबमरीन्स बन गई तो ऑस्ट्रेलिया बिल्कुल इंडियन ओशन में एक बहुत ही पावरफुल नौसेना वाली शक्ति बन सकता है। Now initially जब ऑकस को बनाया गया तब चाइना बिल्कुल, मुझे याद है, काफ़ी हद तक पैनिक कर गया था। पहले चाइना ने यह कहा कि देखिए इंडिया को अकेला छोड़ दिया है, क्वाड का अब कोई यूज़ बचा नहीं है, अब यूएस बस फोकस करेगा ऑकस पे। ऐसा कुछ हुआ नहीं है, क्वाड की इंपॉर्टेंस अपनी जगह बनी हुई है। फिर चाइना ने यह कहा कि ऑकस को ये लोग बर्दाश्त नहीं करेंगे, अगर ऑस्ट्रेलिया के पास चाइना से भी ज़्यादा न्यूक्लियर पावर्ड सबमरीन्स आ गई तो इससे रीजन में जो स्टेबिलिटी है ये बिगड़ सकती है, इससे वॉर होने का जो खतरा है काफ़ी हद तक बढ़ सकता है। यूके और यूएसए ने चाइना की जो वार्निंग है इसको कर दिया इग्नोर। मगर चाइना को यहाँ पर एक बात को लेकर फिर भी तसल्ली थी कि चाइना के पास आज के समय है फंक्शनिंग हाइपरसोनिक मिसाइल्स। यूएस आप अगर देखो तो अभी तक प्रॉपर हाइपरसोनिक मिसाइल्स डेवलप करके अपनी मिलिट्री में इंडक्ट नहीं कर पाया है। अभी रिसेंटली आप अगर देखो तो यूएसए ने सीक्रेटली एक सेकेंड हाइपरसोनिक मिसाइल का टेस्ट तो किया है सक्सेसफुल तरीके से, मगर यूएसए अभी भी हाइपरसोनिक मिसाइल की रेस में चाइना से काफ़ी पीछे है। चाइना का जो डीएफ मिसाइल है ये बहुत एडवांस कर चुका है आज के समय, और चाइना को ये पता था कि कल को अगर मान लो कॉन्फ्लिक्ट होती भी है, चाहे छोटी भी कॉन्फ्लिक्ट भी क्यों ना हो, तो चाइना के जो हाइपरसोनिक मिसाइल हैं ये एक गेम चेंजर साबित होंगे। क्योंकि अभी के लिए आप अगर देखो तो दुनिया में कोई भी मिसाइल डिफेंस सिस्टम नहीं है शायद एस फाइव हंड्रेड को छोड़कर जो एक हाइपरसोनिक मिसाइल को रोक पाए, क्योंकि हाइपरसोनिक मिसाइल ट्रैवल करते हैं एट फाइव मार्क, मतलब कि five times the speed of sound. मगर रिसेंटली जो ऑकस कंट्रीज हैं इन्होंने आपस में एक और डील कर दी है, ऑकस को एक्सपैंड कर दिया है। अब ये तीनों देश कह रहे हैं कि जी हम बनाएंगे हाइपरसोनिक मिसाइल चाइना को चुनौती देने के लिए। ना अब चाइना जेन्युइनली नर्वस हो चुका है, क्योंकि अब एक आखिरी आप कह लीजिए जो चाइना के पास वेपन था जिसको लेकर ये बहुत ज़्यादा सर्टन थे, बहुत ज़्यादा श्योर थे, ये वेपन भी बहुत ही जल्द ऑस्ट्रेलिया के पास आ जाएगा। और याद रखिएगा यूएस ओपनली कह चुका है कि ऑकस को एक्सपैंड किया जा सकता है। यूएसए चाहेगा कि कल को इंडिया जैसी जो लाइक माइंडेड डेमोक्रेसीज हैं ये भी ऑकस को ज्वाइन कर ले। यहाँ पे आप देख पाओगे US expects other countries to join AUKUS. Now ज़रूरी नहीं है कि ये इंडिया ही होगा, हालांकि मैंने पर्सनली देखा है कि पिछले एक साल में ऑस्ट्रेलिया के जो वेरियस रिसर्च थिंक टैंक्स हैं उन्होंने रिपोर्ट्स लिखी हैं, आर्टिकल्स पब्लिश किए हैं और बहुत ही ऑप्टिमिस्टिक, आशावादी तरीके से ये कहा है कि इंडिया भी हमारे साथ कोऑपरेशन करेगा, ऑकस मिलके इंडिया के साथ भी काम करेगा। क्योंकि यूएसए का एक सपना ये भी है कि इंडिया जो अब आज के समय हाइपरसोनिक मिसाइल बना रहा है वहां पे रशिया के साथ कोलैबोरेशन ना हो, इंडिया ब्रह्मोस टू पर इन्वेस्टमेंट ना करे, इंडिया एक्चुअली यूएसए से हाइपरसोनिक मिसाइल्स परचेज कर ले। इससे ऑफ कोर्स यूएस की जो वेपन सेल्स है ये भी बढ़ेगी और इंडिया की जो निर्भरता है यूएस पर और बाकी जो वेस्टर्न कंट्रीज हैं ये भी काफी हद तक इंक्रीज हो जाएगी। ना हम लोग क्या करते हैं, ब्रह्मोस टू कैसे डेवलप होता है इन द फ्यूचर वो अलग बात है, मगर ये सब जो पोटेंशियलिटी दिख रही है, ये जो यहाँ पे समीकरण चाइना को दिख रहे हैं, ये देखकर चाइना बिल्कुल अलर्ट हो चुका है। और इसलिए अब चाइना ने ओपनली धमकी देनी स्टार्ट कर दी है वॉर को लेकर कि अगर तुम हाइपरसोनिक मिसाइल टेक्नोलॉजी ऐसे बांटोगे देशों में फिर तो हम कुछ कर देंगे, जो यूक्रेन में हुआ था हम भी कर देंगे, एशिया में भी जंग हो जाएगी। और मोस्ट प्रॉब्ली ये यहाँ पर यही बात कर रहे हैं कि जिस तरीके से रशिया ने अचानक से अटैक कर दिया था यूक्रेन पर, वैसे ही अटैक कर सकता है चाइना ताइवान पर। और मैं यहाँ पर ऐड कर दूं कि कोई बड़ी बात नहीं है कि ऐसा हो भी जाए, क्योंकि यूएस को खुद हाइपरसोनिक मिसाइल्स प्रॉपरली इंडक्ट करने में आराम से एक डेढ़ साल लग जाएगा। फिर ये मिसाइल्स ऑकस कंट्रीज को प्रोवाइड करने में आराम से दो साल और लग सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। इंडिया तक ये टेक्नोलॉजी पहुंचते पहुंचते एडिशनल एक डेढ़ साल आप और यहाँ पे मान के चल लो। तो चाइना के पास आप कह लीजिए 2025-26 तक का टाइम है, उस बीच आराम से चाइना एक बार को ताइवान पे अटैक कर सकता है। रीज़न ये लोग यही दे देंगे जो रशिया ने दिया था कि जी यूक्रेन को ये नेटो को ज्वाइन करवा रहे थे। चाइना ओपनली कह देगा कि ताइवान को ये लोग बात कर रहे थे कि हाइपरसोनिक वेपन्स देंगे, यूएस चाइना के आसपास की कंट्रीज को आर्म कर रहा है, ये गलत है। तो चाइना की जो वार्निंग है यहाँ पर हम इसको लाइटली नहीं ले सकते, ये एक जेन्युइन थ्रेट है। और मैं उम्मीद करता हूं कि जो बाइडन ने जो ब्लंडर किया था यूक्रेन में, सेम ब्लंडर यहाँ पर एशिया में नहीं करेंगे। अब यहाँ पर आप पूछेंगे तो ये सब हम कैसे कर सकते हैं, क्या हम चाइना के सामने झुक जाएं कि ठीक है हम हाइपरसोनिक टेक्नोलॉजी को नहीं बांटेंगे रीजन में? नहीं, मेरे हिसाब से सही यहाँ पर सोल्यूशन ये है कि कहीं ना कहीं डिफेंस को लेकर कंट्रीज़ में कमिटमेंट होनी चाहिए, एटलीस्ट ताइवान को लेकर यूएस और इवन बाकी कंट्रीज़ कहीं ना कहीं कमिटमेंट करे कि जो यूक्रेन के साथ हो गया था ताइवान के साथ हम होने नहीं देंगे। यूएस ने ऑलरेडी एक हिंट दे दिया है कि जो हमारा रिएक्शन था यूक्रेन को लेकर वैसा रिएक्शन ताइवान के केस में नहीं होगा। ताइवान के केस में यूएस एक्टिवली इन्वॉल्व हो जाएगा। और कहीं ना कहीं मैं कहूँगा एटलीस्ट अब टाइम आ चुका है ताइवान के केस में कि इंडिया भी न्यूट्रलिटी छोड़ दे और कहीं ना कहीं ताइवान के समर्थन में एक स्टेटमेंट दे, क्योंकि यूक्रेन के केस में इंडिया की न्यूट्रलिटी समझ में आती थी, इस केस में भी अगर इंडिया न्यूट्रल रहता है तो वो समझ पाना किसी के भी बस में नहीं होगा। वो फिर कंट्रीज मान लेंगी कि इंडिया बिल्कुल ही यहाँ पर एक सॉफ्ट फॉरेन पॉलिसी अपना रहा है। तो मेरी असेसमेंट यहाँ पर यह कहती है कि चाइना की जो ये धमकी है ये खोखली बिल्कुल भी नहीं है। जो आज के समय समीकरण बन गया दुनिया में, चाइना बिल्कुल एक बार को इनका फ़ायदा उठाकर एक्शन ले सकता है against Taiwan. The world should be ready to defend Taiwan against China. ना वापस आते हैं अपने एमसीक्यू की तरफ। क्वेश्चन यहाँ पे मैंने आपसे ये पूछा था कि वैगनर ग्रुप आजकल काफ़ी हद तक न्यूज़ में है, तो वैगनर ग्रुप अपने आप में क्या है? तो सही उत्तर इसका है option option D is the right answer. Wagner group actually Russia की एक प्राइवेट आर्मी है। एक तो इनकी ऑफिशियल आर्मी है, सरकारी आर्मी, उसके अलावा कुछ मर्सनरीज का उन्होंने ग्रुप बना रखा है जिसको ये कहते हैं वैगनर मर्सनरीज। और अब जो ये वैगनर मर्सनरीज हैं ये यूक्रेन में हो चुके हैं एक्टिव। तो याद रखिएगा काफ़ी न्यूज़ में है वैगनर ग्रुप, ये रशिया की प्राइवेट आर्मी है। एंड फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि अगर आप लाइफ में एक बार प्रॉपरली upsc एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में जाओ, यहाँ पे आपको मिलेगा लिंक, इस लिंक पे करो क्लिक। upsc एग्जाम का भी यहाँ पे आपको कोर्स मिलेगा, एसएससी, बैंक, नीट एग्जाम, जिस एग्जाम की आप तैयारी कर सकते हैं वहाँ पे लिंक पे क्लिक करिए। अगर आप upsc एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं क्लिक ऑन दिस लिंक और यहाँ पे आप परचेज कर पाएंगे unacademy का आइकॉनिक कोर्स। जो आइकॉनिक कोर्स है स्पेशल इसलिए है क्योंकि यहाँ पे आपको मिलता है एक पर्सनल कोच जो आपको गाइड करेगा थ्रू आउट योर प्रिपरेशन। और उसके अलावा ऑफ कोर्स यहाँ पर जो सारा सिलेबस होता है वो तो कवर होगा ही। तो अगर आपके पास अभी टाइम है, आप आराम से चाहते हैं कि 2024 में एक प्रॉपर अटैम्प्ट देना upsc का, अभी आप कॉलेज में हैं, आराम से दो साल में एक प्रॉपर अटैम्प्ट देंगे upsc का, तो जो छत्तीस महीने का कोर्स है ये भी आप कर सकते हैं परचेस। मगर जो प्राइसेस यहाँ पर लिखे हैं पे करने की आवश्यकता नहीं है, सिंपली यहाँ पर यूज़ करिए कोड PD10 और प्राइसेस गिरना शुरू हो जाएंगे। यहाँ पे आप देखेंगे the prices will start falling once you use the code PD10। So use the code and save money. So इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.